हेलो फ्रेंड्स, आज का जो हमारा वीडियो होगा वो है हिस्ट्री ऑफ इंडिया पे IGNOU का सिलेबस है। BHIC 101 है, Block-4 इंडियन है, 6 century BCE to 200 BCE। हमारे यूनिट 15 है rise of Magadh. So hello and welcome to Management IQ. अगर वीडियो लास्ट में पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें and don't forget to comment. So starting our first topic with the Magadh as it is. Magadh जो हमारा साम्राज्य है उसमें सबसे पहला जो मगध का बात हो, आती है तो उसमें सबसे पहला बात आता है कि यहाँ में जलोढ़ मिट्टी मिलती है। जलोढ़ मिट्टी मतलब लाल मिट्टी, वो मिट्टी जिसमें फसल बहुत अच्छी होती है। नेक्स्ट है इसमें धान विभिन्न प्रकार के उगाए जाते हैं, बहुत डिफरेंट डिफरेंट टाइप के धान उगाए जाते हैं इस जलोढ़ मिट्टी पे। पाटलिपुत्र गंगा नदी के तट पर स्थित है, जिसे प्रकृति के कारण शत्रु आक्रमण नहीं कर पाते हैं। जो हमारा पाटलिपुत्र है मतलब पटना, प्रेजेंट में पटना जिसे कहा जाता है, उसे पहले टाइम में पाटलिपुत्र कहा जाता था। तो हमारा जो पाटलिपुत्र है वह गंगा नदी के तट पर स्थित है, तो प्राकृतिक बाधा के कारण शत्रु उस टाइम पे आक्रमण नहीं कर पाते थे। आगे आता है हमारा जो राजगीर है मगध के अंदर, वह तीन तरफ से पहाड़ियों से घिरा हुआ है, तो इस कारण से भी जो हमारा मगध था वो शत्रु के आक्रमण से बच जाता था, क्योंकि इसे एक ज्योग्राफिकल बेनिफिट मिलता था अपने शत्रु से बचाव करने के लिए। मगध जो हमारा साम्राज्य है वो फेमस है अपने सेना के लिए। मगध साम्राज्य में हाथी का इस्तेमाल होता था और यहाँ बहुत सारे जंगल थे। मगध है तो वहाँ बहुत जंगल है, तो वहाँ जंगल होने के कारण यहाँ बहुत लकड़ियाँ मिलती थी और उन लकड़ियों से हमारा औजार बनता था खेती के लिए। और लौह तांबों का औजार बनाया जाता था, क्योंकि लौह का औजार से युद्ध पे काम आता था। मगध व्यापार में, मगध का जो व्यापार था वो भी बहुत समृद्ध था। जलोढ़ मिट्टी से फसल बहुत अच्छी होती थी। तो ये हमारा छोटा सा मगध के बारे में एक डिटेल डिस्कशन। आगे और मगध के बारे में चाहिए तो प्लीज do comment. आगे हम लोग बढ़ते हैं, हमारे आते हैं बिंबिसार। बिंबिसार मगध के सबसे महत्वपूर्ण शासक में से एक है और यह भी कहा जा सकता है कि सबसे प्रथम महत्वपूर्ण शासक थे। बिंबिसार ने काशी की राजकुमारी से शादी किया था, तो उन्हें दहेज में काशी का एक जिला मिला था। बिंबिसार के अस्सी हजार गांव के अधिपति थे और वह मगध गांव पे भी राज्य करते थे। बिंबिसार बुद्ध के समकालीन थे, मतलब कि जिस एरा में बुद्ध थे उस एरा में बिंबिसार भी थे। बिंबिसार और बुद्ध दोनों सेम एरा में जिए हैं। आगे बढ़ते हैं, हमारा आता है अजातशत्रु। अजातशत्रु है बिंबिसार के पुत्र। अजातशत्रु ने अपने ही पिता को बंदी बना लिया था ताकि वो राज्य कर सके, और इसी बंदी जब बने हुए थे बिंबिसार, तो उसी समय बिंबिसार ने अपने प्राण त्याग दिए भूख प्यास, भूखा प्यासा रह करके। उसके बाद अजातशत्रु ने अपने नाना, अपने मामू मतलब कि राजा प्रसेनजीत जो कि काशी के नरेश थे, उन्हें हरा करके काशी को जीत लिया था। वह राज्य जीता जो उसके पिता को दहेज में मिला था, काशी। उसके बाद बिंबिसार ने अवंती पर हमला करने की पूरी तैयारी कर दी थी, लेकिन कुछ कारणवश वो हमला नहीं कर पाया और वो अवंती जीत नहीं पाया। लेकिन वो काशी, वैशाली, वीजा को जीत लिए थे। वीजा जो एक ऐसा गाँव है जिसे जीतने के लिए बिंबिसार ने 16 साल फाइट किया था। इस 16 साल के फाइट में वो उसे जीत नहीं पाया, तो उसके बाद उन्होंने धोखे से जीता, कलह करके जीता वीजा को। नेक्स्ट आते हैं हमारे चंद्रगुप्त मौर्य। चंद्रगुप्त मौर्य की जाति अभी प्रॉपरली डिफाइंड नहीं है कि वो किस जाति से बिलोंग करते हैं। कहीं कहा जाता है कि चंद्रगुप्त मौर्य किसी निम्न जाति से थे। माना जाता है कि मूरा नाम की स्त्री जो कि चंद्रगुप्त की माँ थी, वो किसी निम्न जाति की थी, इसलिए चंद्रगुप्त मौर्य भी किसी निम्न जाति के थे। चंद्रगुप्त सिकंदर से मिले थे और मगध पर आक्रमण करने की सलाह दी थी, जो उस समय नंदों के अधीन था। चंद्रगुप्त ने कौटिल्य की सहायता से मगध का सिंहासन प्राप्त किया था। चाणक्य मतलब कौटिल्य, दोनों एक ही हैं। चाणक्य एक बहुत ही अच्छे राजनैतिक ज्ञाता और राज्य के विषय में अच्छी जानकारी रखने वाले एक शिक्षक थे, एक गुरु थे, जिनके अंडर में चंद्रगुप्त मौर्य ने उनसे शिक्षा ली और आगे बढ़ करके सारे राजा और देशों को हराया। मौर्य का संबंध शकाय परिवार से था, जिसमें बुद्ध जन्म लिए थे। यह भी माना जाता है कि चंद्रगुप्त पुराने सरदार वंश का था, इसलिए क्षेत्रीय कुल का जाति का था। मौर्य की जाति अस्पष्ट है। चंद्रगुप्त नंद वंश को हराकर पाटलिपुत्र पर शासन किए थे। मौर्य ने सिंध के राजा से संधि की और 500 हाथी दी। बदले में अफगानिस्तान, बलूचिस्तान और सिंध का पश्चिमी इलाका मौर्य को मिला। मौर्य ने छह लाख की विशाल सेना से पूरा भारत को रौंद डाले थे। मौर्य के राजदूत पुष्पगुप्त हैं, जिस जिन्होंने प्रसिद्ध झील सुदर्शन बनाया है। मौर्य अनियमित दिनों में जैन धर्म, मौर्य ने अपने अंतिम दिनों में जैन धर्म अपना लिया था। राज सिंहासन त्याग दिया और साधु भद्रबाहु के साथ दक्षिण की ओर चल गए थे। यह भी कहा जाता है कि श्रवण बेलगोला में अंतिम दिन बिताए और कट्टर जैन की तरह भूखा रहकर धीरे धीरे प्राण त्याग दिए।
आगे हमारे चंद्रगुप्त मौर्य के पुत्र हैं बिंदुसार। चंद्रगुप्त के पुत्र थे बिंदुसार। पूर्वी और पश्चिमी समुद्र के भाग जी, उन्होंने जीत लिया था। सोलह नगर के राजा को हराया था। दक्कन और अपनी नियंत्रण स्थापित की थी। उसे शत्रु का संग्राहक भी कहा जाता था। बिंदुसार की अचीवमेंट विजय उपलब्धि अशोक के साम्राज्य को देखकर लगाया जा सकता है, क्योंकि अशोक ने सिर्फ़ कुलिंग राज्य को हराया था। उसके उत्तर उत्तराधिकारी अशोक बने थे। उसके मरने के बाद चार साल तक उसके पुत्रों में फाइट रहा और लास्ट में अशोक राजा बन गया। आते अब हमारे देश के सबसे मगध के सबसे शक्तिशाली राजा, जिसे कहा जाता है अशोक। अशोक ने उज्जैन और तक्षशिला में राजदूतों का काम किया था। तक्षशिला में विद्रोह को, विद्रोही को कुचलने के लिए उन्हें भेजा गया था और काम पूरा करके वह उज्जैन वापस भेज दिए गए। वे अशोक ने एक विदेशी स्त्री से शादी की थी। उनके दो पुत्र थे महेंद्र और संधिमत्त। वह युवराज नहीं थे। बुद्ध धर्म अपनाने से पहले अशोक एक बुरा राजा थे। कुलिंग युद्ध के बाद बुद्ध धर्म अपनाया था उन्होंने। शिलालेख तेरह में बताया गया कि कुलिंग के साथ युद्ध हुआ था। इस फाइट में एक लाख मारे गए थे और वही एक लाख लोग को मार करके और बहुत सारे लोग जख्मी देख करके अशोक का दिल पिघला और उन्होंने कुलिंग राज्य को छोड़ त्याग दिया। जिन जो राज्य उन्होंने जीता था फाइट करके वो राज को त्याग दिया और उसके बाद उन्होंने बुद्ध धर्म अपना लिया। So thank you for watching the video, hope you like it. अगर आपको इसका डिटेल वर्जन किसी भी टॉपिक पर चाहिए या IGNOU के किसी भी टॉपिक पर आपको कोई वीडियो चाहिए तो please do ask me in the comment section and don't forget to like and subscribe.